अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन लबाना मत भूला इस वीडियो में हम बात करेंगे 1995 की आसकर विनिंग डच फिल्म अन्टोनियाज लाइन के बारे में जो कहानी है अन्टोनिया नाम की एक इंडिपेंडेंट औरत की जिसने अपने गाव लोट कर एक ऐसी सोसाइटी बनाई जहां औरतों के हातों में कंट्रोल है अन्टोनिया एक ऐसी औरत है जिसके आखरी दिनों में वो दूसरों की तरह मौत से डर कर नहीं बलकि मौत के लिए तयार होकर अपना आखरी वक्त जीने वालों में से है उसे एक सुबह उठते ही पता चल गया कि वो दिन उसका आखरी दिन है और वो अपना आखरी दिन जीने निकल पड़ी हर रोज की तरह एक नॉर्मल दिन बिताते हुए उसे अपना अतीत याद आ गया जहां वो वर्ल्ड वार टू के खत्म होने के बाद अपनी बेटी डानियल के साथ अपने गाव लोट कर आई जिसे वो 20 सालों पहले छोड़ कर निकल गई थी अंटोनिया अपनी मा के घर गई जो दिमागी तौर से परिशान थी और हर वक्त चिलाती और गालिया देती थी मगर अंटोनिया के लिए ये कोई नई बात नहीं तब ही वहाँ एक पादरी आया क्योंकि हर कोई जानता था कि अंटोनिया की मा अपनी आखरी सासे गिन रही थी पर अपने आखरी पलों में अंटोनिया का नाम लेकर अचानक एक अजीब तरीके से उसकी मा की मौत हो गई अन्टोनिया डानियल को अपने गाओ के लोगों के बारे में बताने लगी और अन्टोनिया ने उसे क्रूकिट फिंगर नाम के आदमी के बारे में बताया जो बच्पन में उसका बेस्ट फ्रेंड हुआ करता था इसके बाद वो उसे मैड मडोना के घर के पास ले गई और बताया कि वहाँ खड़ा आदमी सालों से मैड मडोना से परिशान है और वो एक प्रोटेस्टन्ट है यानि कि एक आदमी जिसने चर्च छोड़ दिया गाओ के अलग-अलग लोगों के बारे में बताने के बाद वो लोग अन्टोनिया की मां के फ्यूनरिल के लिए चर्च पहुँचे डानियल अपनी इमाजिनेशन में खोई रहती है और इसी इमाजिनेशन की वज़े से उसे अजीबो गरीब चीजे दिखाई देती है अन्टोनिया को चर्च में हो रही चीजे बकवास लगती है और यही उसने पादरी के सामने कह दिया जिसे सुनकर वो अन्टोनिया से चिड़ने लगा अन्टोनिया अपनी बेटी को लेकर बार में गई जहाँ सिर्फ मर्द मौजूद थे उन मर्दों में से एक बत्तमीज आदमी दान अन्टोनिया के लोटने पर उसे ताने मारने लगा और कहने लगा कि उसके दोनों बेटे अन्टोनिया की बेटी से शादी करने के लिए तयार है वो दूसरी औरतों के साथ-साथ अपनी खुद की बेटी दीडी से भी बत्तमीजी करता है जिसे वो जबरदस्ती सब के सामने शर्मिंदा करने लाया और दान और उसके बेटे को रोकने का काम बास नाम के एक किसान ने किया जल्दी अंटोनिया और डानियल उस गाओ का हिस्सा बन गए और वो क्रुकेट फिंगर से भी मिलने जाया करते थे मैड मडोना हर पूर्णिमा की रात को चान की तरफ देखकर चीखती है जिससे प्रोटेस्टन परिशान हो चुका था पर चाहकर भी वो कुछ कर नहीं पा रहा था कुछ दिनों बाद अंटोनिया ने देखा कि दान के लिए काम कर रहे लड़के विलम को कुछ बच्चे परिशान कर रहे हैं एक तरफ जहां दान इस बात पर हस रहा था तो दूसरी तरफ अंटोनिया ने उन बच्चों को सबक सिखाया और तब विलम ने डान को छोड़कर अंटोनिया के लिए काम करना शुरू कर दिया विलम चाहे दिमागी तोर से कमजोर हो पर वो जानता था कि कौन सा इंसान अच्छा है और कौन सा बुरा बास को उस गाओ में आए सिर्फ 20 साल हुए थे जिस वज़े से वो गाओ वालों से अलग था और एक तरह से गाओ में नया था उसे अंटोनिया की स्ट्रॉंग पसनालिटी और उसके तोर तरीके पसंद थे इसलिए वो उसकी इज़त करता था दान जैसे लोगों के अलावा कुछ ऐसे लोग भी थे जो अंटोनिया को खुश रखते थे पर वो और डानियाल जानते थे कि उस गाओ में मर्द औरतों की आवास दबाते हैं और उन में से सबसे बुरे थे दान और उसके बेटे जिनकी हरकते डानियाल ने अपनी आखों से देखी एक रात अंटोनिया के घर बास आया और अंटोनिया से कहने लगा कि क्योंकि अंटोनिया एक विद्वा है और उसकी भी पतनी की मौत हो चुकी है वो अंटोनिया से शादी करना चाहता है उसका कहना था कि उसके बेटों को एक मां की जरूरत है पर अंटोनिया ने कहा कि उसे बेटों की या एक पती की जरूरत नहीं उसने बास से कहा कि अगर वो चाहे तो वक्त वक्त पर घर आ सकता है और अंटोनिया का उसके काम में हाथ बटा सकता है इस तरह बास अपने बेटों को लेकर अंटोनिया के घर आने लगा जहाँ बार मैनेजर ओलगा और पादरी का असिस्टंट भी आया करते हैं अंटोनिया और बास एक दूसरे को पसंद करने लगे थे पर अंटोनिया इससे ज़्यादा बास से और कुछ नहीं चाहती थी एक दिन अपना कुछ सामान लेने डानियल दान के घर के पास गई और तब उसने देखा कि डान का बेटा पीते अपनी ही बहन के साथ जबरदस्ती कर रहा है उसे देख कर गुसे में डानियल ने उस पर हमला कर दिया और डीडी को बचा कर वहाँ से अपने घर ले आई अंटोनिया ने डीडी का ध्यान रखना शुरू कर दिया और उसे अपने घर में ही रखने लगी और इस बाद से डीडी की मा बहुत खुश थी गाओ के सारे लोग ये सारी सच्चाई जानते थे पर आज तक किसी ने डान और उसके परिवार के खिलाफ कोई आवाज नहीं उठाई कुछी दिनों बाद पीटे अपना घर छोड़ कर चला गया और दुनिया की नजरों से गायब हो गया जल्द ही डीडी और विलम को एक दूसरे से प्यार हो गया डानियाल एक आर्टिस्ट बनना चाहती थी और इसलिए अपने आस पास के हर इंसान और चीजों को तस्वीर में उतारने लगी अन्टोनिया ने उसे पढ़ाई के लिए बड़े शहर भेज दिया और अन्टोनिया अपने खेतों को संभालती रही देखते ही देखते कुछ साल गुजर गये और डानियाल घर वापस आई और घर आते ही उसने अपनी मां से कहा कि वो एक बच्चा चाहती है अन्टोनिया और क्रुकिट फिंगर ने उसे शाधी करने के लिए कहा पर डानियाल को सिर्फ बच्चा चाहिए था एक पती नहीं उसके इस फैसले से अन्टोनिया सेहमत थी पर जानती थी कि इस गाओ के मर्द बच्चे के लिए सही नहीं कुछ दिनों बाद वो डानियल के इस काम के लिए सही मर्द ढूनने शहर गई और वो और डानियल एक ऐसे घर पहुँचे जहां सिर्फ प्रेगनेंट औरते रहती हैं। वहां मौझूद औरत लेटा से बात करके उन्होंने एक आदमी को ढूंडा जो डानियल को प्रेगनेंट करेगा। वो लेटा का भाई ही था और डानियल ने उससे मिलने के बाद उसे इस काम के लिए चुन लिया। वो दोनों होटेल गए और अपना काम पूरा कर डानियल लौट कर आ गई। घर वापस आने पर चर्च का पादरी अन्टोनिया के खिलाफ बाते करने लगा। और पाप और पुन्य की बाते करते हुए वो अन्टोनिया और डानियल को सब के सामने ताने मारने लगा। जिसका इस्तमाल कर वो लोग उसे ब्लैक मेल कर सकते हैं और उसे रंगे हातों पकड़ कर उन्होंने अपना काम पूरा किया जिसके बाद उस पादरी ने उनके बारे में सिर्फ अच्छी बाते कहनी शुरू करती नौ महीने बाद डानियल ने अपनी बेटी तेरेसा को जन्द दिया और कुछ सालों बाद ही वो लोग तेरेसा को क्रुकिट फिंगर से मिलाने ले जाने लगे क्रुकिट फिंगर एक जीनियस था और उसे तेरेसा की बातों से समझ आ गया कि दुनिया से ज्यादा टेरेसा को उसकी बाते समझ आती है और इसलिए वो और टेरेसा एक दूसरे के बेस्ट फ्रेंड्स बन गए पादरी के असिस्टेंट ने जल्दी चर्च छोड़ दिया क्योंकि वो अपनी जिंदेगी आजादी से जीना चाहता था और उसने भी अंटोनिया के खेतों में काम करना शुरू कर दिया कुछ दिनों बाद डीडी प्लेगनेंट हुई और उसने और विलम ने शादी कर ली अंटोनिया शादी तो नहीं करना चाहती थी पर वो और बास साथ रहने लगे और अपने अफैर के लिए उन्होंने एक नया घर बनाया जहां वो अकेले वक्त बिता पाते थे हर कोई अपनी जिन्दगी में पहले से ज्यादा खुश था और फिर वहाँ लेटा अपने बच्चों को लेकर अंटोनिया के घर आ पहुची क्योंकि उसे उसके घर से निकाल दिया गया था पर अंटोनिया ने उसके परिवार को सहारा देने का फैसला किया लेटा ने सब को अपने बेटे सिमोन और बेटी यार लेटा से मिलवाया और ठीक उसी वक्त उसकी नजर पादरी के असिस्टेंट पर पड़ी और लेटा को भी वहा अपना प्यार मिल गया। कुछी वक्त में लारा टेरेसा को पढ़ाने उनके घर आने लगी पर टेरेसा से ज्यादा डानियल उसके साथ वक्त बिताने लगी और एंटोनिया को समझ आ गया कि उसकी बेटी को प्यार हो गया है। एक ही कब्र में दफनाया गया। एक दिन दान की मौत हो गई और पंदरा सालों तक घर से दूर रहने के बाद पीते जायदात पर हक जमाने वापस घर आया। उसका भाई यने उसे जान से मार देना चाहता था पर वो ऐसा कर नहीं पाया। लेटा का बेटा सिमोन टेरेसा से प्यार करता था पर टेरेसा का ध्यान सिर्फ मैथमाटिक्स और म्यूजिक पर था और वो अपने प्रोफेसर से भी ज्यादा समझदार थी ये बात हर कोई जान गया था पीते के आने से हर कोई परिशान था खास कर डीडी और फिर एक दिन किसी ने सोचा तक नहीं था पीते ने टेरेसा के साथ जबरदस्ती की और उसे सजा देने के लिए अन्टोनिया उसके घर पर बंदूक लेकर गई वो हर जगे उसे ढूनने लगी और जब वो उसे बार में मिला तो उसे वो बाहर ले आई उसने सब के सामने उसे श्राप दि तो उसने अपने भाई से मदद मांगी पर यने ने उसकी मदद नहीं की बल्कि उसे डुबा कर मार डाला अंटोनिया पूरी तरह तूट गई थी और दूसरी और टेरेसा को क्रुकिट फिंगर और सिमोन में सहारा मिल गया कई साल गुजर गए पर 20 साल की उम्रे होने तक भी टेरेसा ठीक नहीं हुई वो बहुत से लड़कों से मिली जिनके साथ रहने की उसने कोशिश की पर कोई भी उस जितना समझदार नहीं था और इसलिए उसे कोई भी पसंद नहीं आया पर फिर उसे सिमोन से प्यार हो गया क्योंकि बच्पन से वो उसी के साथ रही है कुछ वक्द बार टेरेसा ने सब को बताया कि वो सिमोन के बच्चे की मा बनने वाली है और सब ये सोचने लगे कि वो इस बच्चे को रखना चाहती है या नहीं क्रुकिट फिंगर इस बुरी दुनिया में उस बच्चे को आने नहीं दीना चाहता था और इसलिए उसने अबॉर्शन की सला दी पर टेरेसा ने अपनी बेटी सारा को जन देने का फैसला किया वक्त बीता गया और सारा बड़ी हुई सारा जानना चाहती थी कि क्रुकिट फिंगर हर वक्त घर में क्यों रहता है और जवाब में डिप्रेशन से गुजर रहे क्रुकिट फिंगर ने उसे बताया कि इस दुनिया के लिए सबसे अच्छा गिफ्ट मौत है और वो बस मरना चाहता है क्योंकि बाहरी दुनिया में कुछ भी अच्छा नहीं टेरेसा अपना ज्यादा वक्त मैट्स और म्यूजिक में बिताती थी इसलिए सारा अंटोनिया के ज्यादा करीब थी जल्द ही सबको ये समझाने लगा कि सारा को मौत के कॉंसेप्ट में दिल्चस्पी है और चीज़े ऐसे बदलने लगी जैसे कि सारा की दिल्चस्पी ने मौत को अट्राक्ट कर लिया हो और धीरे धीरे गाव में लोगों की मौत होने लगी लेटा की अपने तेरवे बच्चे को जन देते ही मौत हो गई यने के सर पर एक गाई की लात लगने से उसकी मौत हो गई विल्यम की मौत एक ट्राक्टर अक्सिडेंट में हो गई जिसके बाद डीडी अपने आपको संभाल नहीं पाई मगर फिर भी मौत का ये सिलसिला रुका नहीं क्रुकिट फिंगर बदलती दुनिया को देखकर और परिशान हो गया और डिप्रेशन के चलते उसने एक चिट्थी लिखी जिसमें उसने टेरेसा को बताया कि वो और जी नहीं सकता उसी दिन अंटोनिया को भी एहसास होने लगा कि उसके दोस्त के साथ कुछ बुरा होने बाला है और उसका ये सोचना सही था क्योंकि क्रुकिट फिंगर ने आत्माहत्या कर ली सारा ने पहली बार अपनी मा को रोते हुए देखा और वो कई दिनों तक टेरेसा को संभालती रही पर टेरेसा क्रुकिट फिंगर की मौत के बाद बिलकुल अकेली हो गई और अपनी बेटी को ऐसे देखकर डानियल परिशान होने लगी सारा ये सोच रही थी कि अब उनमें से सबसे पहले किसकी मौत होगी अन्टोनिया ने कहा कि उसका वक्त सबसे पहले आएगा पर जाने से पहले वो सारा को बता कर जाएगी इसलिए उसे फिक्र करने की कोई जरूरत नहीं सारा को समझाने लगा कि वक्त किसी के लिए नहीं रुकता चाहे वक्त के सामने मौत हो या विकास और हम अक्सर ये बात भूल जाते है सारा की आखों के सामने अब वो लोग आने लगे थे जो या तो वक्त के साथ बदलते गए या फिर बूडे हो गए या दुनिया छोड़कर चले गए और उन लोगों के बीच अन्टोनिया भी थी जो आज जानती थी कि उसका आखरी दिन आ चुका है और उसने सारा को अपने पास बुला कर उसे यही बात बताई और कहा कि आज उसका आखरी दिन है उसी रात उसने अपने सारे करीबी लोगों को अपने पास बुलाया ताकि वो सब उसके आखरी पलों में उसके साथ रहे और उनी के बीच रात गुजार कर अगली सुबह सूरा जुगने के साथ ही उसकी मौत का वक्त भी आ गया और इसी तरह सारा ने अंत में आखिरकार मौत को करीब से देख लिया अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक शेर और कॉमेंट जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना